ये वीडियो सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए जो कि कल ही swallowed star का 100 एपिसोड देखे हैं और अब वो 101 एपिसोड की तलाश में हैं। Hey guys, it's me Alam and I am back with another video. और इस बार कोई भी नहीं बोलेगा कि ये रिपीट वीडियो है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे swallowed star के अपकमिंग एपिसोड में क्या होने वाला है। मैं ऑलरेडी अपने मेन चैनल पे swallowed star episode 100 को एक्सप्लेन कर चुका हूँ, सो जो लोग अभी तक नहीं देखे वो पहले एपिसोड 100 को देख लें। देखो, रिपीट करने की एक वजह है। जब swallowed star की ऑफिशियल एपिसोड आना बंद हो गया था तब मैं नोवेल को एक्सप्लेन कर रहा था और अभी तक मैं नोवेल को कंटिन्यू कर रहा हूँ। फिलहाल तो मैं इस सीरीज के नोवेल स्टोरी और ऑफिशियल एपिसोड को अपने मेन चैनल यानी alam official पे पोस्ट करता हूँ और अब से ट्रेलर और कुछ बोनस पार्ट इस चैनल पे भी आएगी। तो रीजन यही है कि जब मैं अपने मेन चैनल पे ऑफिशियल एपिसोड एक्सप्लेन कर लेता हूँ तब सारे लोग नेक्स्ट एपिसोड की डिमांड करने लगते हैं। And you know every donghua series releases one episode in a week. जैसे कि कल ही swallowed star का ऑफिशियल एपिसोड आया और मैं अपने मेन चैनल पे उसे एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अब सारे लोग उसकी नेक्स्ट पार्ट मांग रहे हैं, तो सारी सीरीज वीक में एक एपिसोड रिलीज करती है। तो अब मैं इस ऑफिशियल एपिसोड का नेक्स्ट पार्ट कहाँ से लाऊं? और ये बात मैं आप सबको कितनी बार बता चुका हूँ। तो अब से कोई भी नेक्स्ट पार्ट स्पैम नहीं करेगा। और बात रही इसकी नोवेल सीरीज की, तो हाँ, मैं ऑफिशियल एपिसोड रिलीज होने से पहले ही सारी चीजें स्पॉइल कर देता हूँ, पर स्पॉइल करने की भी लिमिट होती है। मैं एक ही बार में सारी चीजें स्पॉइल नहीं कर सकता और आप सब नोवेल वीडियो डेली चाहते हो तो फिर ऑफिशियल एपिसोड देखने का क्या फायदा। इसलिए मैं लिमिट में ही रहकर नोवेल वीडियो बनाता हूँ। और हाँ, एक और बात, आप सब वीडियो पे क्लिक करने से पहले थंबनेल जरूर देख लेना। मैं सारी वीडियोस के थंबनेल में क्लियरली मेंशन करता हूँ कि ये नोवेल वीडियो है या ऑफिशियल वीडियो। नोवेल वीडियो में कहानी तो आगे की होगी पर सीन मैच नहीं होगा। I will try to put some A I generated picture. So I hope आप सबकी सारी डाउट क्लियर हो चुकी है। एंड अगर आप मुझे कोई वीडियो सजेशन देना चाहते हो तो आप जरूर कमेंट कर सकते हो। तो चलो अब जानते हैं swallowed star के अपकमिंग एपिसोड में क्या होने वाला है। तो अब तक पुला अर्थ पे आने के बाद अर्थ पे काफी सारे वैल्यूएबल ट्रेजर को डिस्कवर किया था, लाइक रोबोट क्लैन के स्पेसशिप जो कि एक पिरामिड एंशिएंट यून है, सेकेंड एंशिएंट यून जो कि बॉल शेप का था और उसे काफी पॉइजनस गैस निकल रहा था। इवन कि ये गैस इतना ज्यादा पॉइजनस है कि वो यूनिवर्स लेवल वॉरियर को भी आसानी से किल कर सकता है। और आखिरी पुला अर्थ से गोल्डन बीस्ट के डेड बॉडी को हासिल करना चाहता है। फिर पुला अपने कुछ बंदे को जद रॉक स्टार सेंड कर देता है ताकि वो वहां से अर्थ को बाय कर ले। और लुओ फेंग भी वहां प्लेनेट अर्थ को बाय करने जाता है, पर वो बंदा पहले ही नोलेंसन फैमिली से एग्रीमेंट कर लिया था और अब वो लुओ फेंग का प्रोसेस काफी लेट से कर रहा था। वो लुओ फेंग से कहता है कि इस प्रोसेस में तीस दिन का टाइम लग सकता है। ये सुनकर लुओ फेंग को काफी ज्यादा गुस्सा आता है और बवाता की मदद से लुओ फेंग उसे ब्लैकमेल करने लगता है। अब लुओ फेंग को पता चल चुका था कि ये बंदा नोलेंसन फैमिली से मनी लिया है और ये उसका काम जल्दी करने वाला है। फिर लुओ फेंग उसे वन बिलियन ही लॉन्ग कॉइन का ऑफर देता है और कहता है अब तुम मेरा काम जल्दी करो, जिस पर वो बंदा मान जाता है और वो लगातार लुओ फेंग का काम कर रहा था। इधर पुला अर्थ के सारे वॉरियर को बारह घंटे का टाइम देता है। अगर बारह घंटे के अंदर अर्थ के लीडर पुला को इन्फॉर्म नहीं करेंगे कि वो उनका स्लेव बनना चाहते हैं या नहीं, तो वो हर एक घंटे में सारे बेस सिटी को डिस्ट्रॉय कर देगा। पर लकीली वो बंदा लुओ फेंग का काम केवल तीन घंटे में कंप्लीट कर देता है और अब लुओ फेंग प्लेनेट अर्थ को बाय कर लेता है। उसे ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर की तरफ से प्लेनेट अर्थ का ऑनरशिप मिलती है।
अब लुओ फैंग ऑफिशियली अर्थ का लीडर है। फिर लुओ फैंग फौरन ही अर्थ के सारे लीडर के साथ इमरजेंसी मीटिंग करता है और वह सभी को अपना ऑनरशिप दिखाता है, जो कि ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर की तरफ से अप्रूव किया गया था। ये देखकर पुला काफी ज्यादा शौक होता है। उसे बिलीव नहीं हो रहा था कि लुओ फैंग प्लेनेट अर्थ को बाय कर लिया है। अब पुला के पास कोई भी ऑप्शन नहीं था, इसलिए वो फौरन ही अपने एल्डर को कॉल करेगा और इस टाइम उसके एल्डर भी कुछ नहीं कर पाएंगे और इस टाइम उसके एल्डर भी कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यूनिवर्स लॉ के अकॉर्डिंग कोई भी यूनिवर्स वॉरियर किसी लीडर वाले प्लेनेट पे इंटरफेयर करेगा तो उसे यूनिवर्स में टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया जाता है और ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर के अंदर टेररिस्ट को किल कर दिया जाता है। इससे पूरे यूनिवर्स में नोलेंसन फैमिली की बदनामी होगी, इसलिए वो दोनों एल्डर पुला से कहते हैं कि तुम वापस आ जाओ और मजबूरन पुला अर्थ को छोड़कर चला जाएगा। पर जाने से पहले पुला दोनों एल्डर, एल्डर यूके और एल्डर डेविन के साथ प्लान करता है कि वो गोल्डन बीस्ट की डेड बॉडी को हासिल करेंगे। एल्डर यूके उस एंशिएंट ड्यून को देखकर कहते हैं ये तो काफी खतरनाक ट्रेजर है। वो सबको इसके सामने जाने से मना करते हैं। वो कहते हैं इवन कि ये ट्रेजर पूरे गैलेक्सी को डिस्ट्रॉय कर सकता है, इसलिए अब नोलेंसन फैमिली से कोई भी यहाँ नहीं आएगा। पुला और वो दोनों एल्डर डिसाइड करते हैं कि वो रोबोट क्लैन के प्लेन यानी पिरामिड और गोल्डन बीस्ट के डेड बॉडी को हासिल करने के लिए एक इलाइट ग्रुप यहाँ पे भेजेंगे और उन इलाइट ग्रुप को पूरा समझा देते हैं कि अगर तुम सब पकड़े भी जाओगे तो ये मत कहना कि तुम सब नोलेंसन फैमिली से हो, तुम्हारा मिशन है कि तुम गोल्डन बीस्ट के डेड बॉडी को हासिल करो। और बात रही पिरामिड की, तो उसके डिफेंस सिस्टम को केवल यूनिवर्स लेवल का वॉरियर ही डिस्ट्रॉय कर सकता है। फिर कुछ इलाइट ग्रुप अपने स्पेसशिप को ट्रांसपेरेंट करके अर्थ पे आ जाएंगे और अर्थ पे कोई भी इन स्पेसशिप को डिटेक्ट नहीं कर पाएगा। और अगर ये इलाइट ग्रुप गोल्डन बीस्ट के डेड बॉडी को हासिल कर लेते हैं तो इन्हें नोलेंसन फैमिली में कमांडर के रूप में प्रमोट किया जाएगा। इसलिए वो लुओफेंग की वाइफ सुजिन और उसके भाई हुआ को किडनैप कर लेंगे और लुओफेंग को ब्लैकमेल करेंगे कि तुम गोल्डन बीस्ट के डेड बॉडी के बारे में हमें बताओ और बदले में हम सुजिन और हुआ की जान बख्श देंगे। अगर आप और भी स्पॉइलर देखना चाहते हो तो ये रही वीडियो, इसमें मैं पूरे डिटेल के साथ एक्सप्लेन कर चुका हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, मुझे और एल्गोरिदम को खुश करने के लिए लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना। साथ ही सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.